Hello everyone, welcome to Farmer Oaks YouTube channel, Farmer Oaks के YouTube educational channel में आपका स्वागत है आज के वीडियो lecture में हम detail में study करेंगे allergy के बारे में तो हम सिखेंगे के allergy क्यों होती है साथ ही समझेंगे allergy को हम कैसे ठीक कर सकते है allergy होने के कारण क्या होते है, कौन से लक्सन डेवलप होते है और कैसे ये condition का हम इलाज कर सकते है तो detail में सिखते हैं आज के lecture में allergy के बारे में तो expert lecture by Amar Sir, assistant professor and founder of Farmer Oaks Thank you for being Farmer Oaks पे मिली updated review of formal knowledge के साथ सिखेंगे disease and medicines related course Farmer Oaks के अब उपर सिखेंगे दवायों के basic use के बारे में dose side effect, warning and contraindications एक साल तक affordable price में सरल बासा में Farmer Oaks के अब उपर और सिखेंगे दवायों के basic use उनके dose, side effect, warning and contraindication Farmer Oaks के अब उपर तो Android user Android आप डाउनलोड करें iPhone user app store से link आपको description box में मिल जाएगी या फिर 90163122020 नमबर पे आप call या WhatsApp कर सकते हैं तो अब समझते है allergy के बारे में तो allergy मतलब कि ऐसी medical condition है कि जिसके अंदर हमारी वोरी की जो immune system है वो abnormal react करते है किसी भी foreign substance के सामने कि जिसको खासकल allergen कहा जाता है तो यहाँ पे आप देखो proper mechanism समझते है allergy की तो यहाँ पे allergen है कि ऐसे foreign substance के जिसके contact में आप आते हैं तो allergen के तोर पे हम example ले लेते कि कुछ लोगों को dust की allergy होती है कि जिसको का ज़दा है कि कुछ लोग को dust के contact में आने से उनको allergy जिसी हो जाती है फिर कुछ लोगों को कोई medication की allergy होती है या फिर कोई pollen वगेरा है मिट्टी वगरा की allergy लोगों को हो जाती है तो समझे कि वो person ये allergen या फिर ये dust के contact में आ तो तुरंथ उसके body जो है वो abnormal react करना शुरू करेगी वो उसके particles के सामने तो तुरंथ जो immune system जो है वो activate हो जाती है और B cell के थुरू आगे जाके IgE produce होना शुरू करते हैं IgE आगे जाके mast cell को जो है वो activate करके हमारे body के अदर ऐसा chemical release करते हैं कि जिसको हम कहते है histamine और histamine जैसे body के अदर release होता है तो allergic reactions develop होना जो हो शुरू हो जाती है कि हमें पता एक ऐसा chemical है कि जो allergic reactions के लिए responsible है तो खासकर जो medication use की जाती है allergy के अंदर तो वो ऐसी होती है कि histamine की effect को कम करने वाली anti-histamine medication खासकर हम use करते है allergy को ठीक करने के because ये mechanism के तोर पे histamine produce होता है उसकी effect को हमें कम करनी होती है तो इसी के लिए anti-histamine medications खासकर allergy को ठीक करने के लिए हम यूज करते हैं, तो एक ऐसी reactions हमारी body के अंदर develop होती है, कि ऐसे कुछ harmless substance होते हैं, कि जिसको allergen कहते हैं, कि वो सभी लोगों को affect नहीं करते, कि आप समझे कि 10 लोगों का survey करें, तो 10 में से साइथ आपको 1 या 2 person ऐसे मिले, कि उनको dust की allergy हो, बट बाकी 8 person अगर dust के contact में आते हैं, तो उनको कुछ नहीं होता, reason यह है कि यह allergen जो हामले substance होते हैं, सभी के लिए वो allergy produce नहीं करते हैं, सिर्फ उनी लोगों को allergy produce करते हैं, कि उनको यह substance के contact में आने से, उनकी body के अंदर abnormal reactions देखने को मिलती हैं, तो जब किसी को allergy होती है, तो कौन से symptoms develop होते हैं, वो हम यहाँ पे समझते हैं, कि जब आपको allergy होते हैं, तो कुछ hypersensituted reactions देखने को मिलती हैं, जैसे कि eczema हो जाएगा, मतलब कि आपके body के उपर eczema जैसा फिल हो रहा है, फिर itchy mouth, मतलब कि जो आपका mouth है, उसके अंदर या फिर mouth के बाहर की और आपको खुजली जैसा फिल होगा, आपका face चेक करो, तो face के उपर आपको जो वो सुजन देखने को मिलेगी, फिर आप जो tongue है, आपकी जीब है, उसके उपर सुजन देखने को मिलेगी, या फिर जो lips होते है, वो वहाँ पे सुजन देखने को मिलते हैं, यह कुछ primary ऐसे symptoms देखने को मिलते हैं, कि वो आप बाहर से observe करते हैं, फिर internally body पे क्या effect होती है, तो वो ऐसा होता है कि nausea vomiting में लबकि उल्टी होती है, जी गब राता है, पेट में दर्द होता है, abdominal pain जोम कहते हैं, breathing करने में difficulty होते हैं, लबकि सास लेने में आपको problem होता है, dizziness जैसा आप फिल करते हैं, आपको नीन दाती है, उबासी आती है, ऐसा फिल करते हैं, और कुछ लोगों को दस्त हो जाते हैं, कि जब ये ऐसे allergens के contact में आते हैं, तो उसके करन कुछ लोगों को जो ये वो fever भी हो जाता है, food allergist से भी ऐसा हो जाता है, autopic dermatitis की जो, eczema की जो condition है, अस्थमा जैसी condition है, या फिर anaphylaxis reactions जो हम कहते हैं, तो वो सब देखने को मिलती है, जब आप allergens के contact में आते हैं, तो ये allergens क्या है, वो आप समझें, तो allergens एक harmless substances कहे जाते हैं, कि जो हमारे body के लिए foreign substance का काम करते हैं, और ये कुछ लोगों के अंदर allergic reactions produce करते हैं, सभी के लिए वो allergic नहीं है, कुछ लोगों के, जैसे आप देखो, कि समझें कि insect bite होता है, तो insect bite के करन कुछ लोगों को काफी allergic reactions उसके body के उपर develop होने लगती है, फिर कुछ लोग जब fluorescence के contact में आते तो भी ऐसा होता है, फिर आप गर पे कोई, आप पैट वगिर आपके गर पे है, और उसके hair या फिर उसके body discharge के contact में आते, तो भी कुछ लोगों को allergy हो जाती है, फिर जो household dust होती है, कि हमारे गर पे कई बार जो dust जमा होती है, वो dust समझो कि आप clean करते हैं, और उस वक्द वो dust के contact में आते, तो भी कुछ लोगों को allergic reactions देखने को मिलती है, फिर कुछ लोगों को milk की allergy होती है, कि जिसको lactose intolerance का आ जाता है, कुछ लोगों को feast मनलब की मचली की allergy होती है, strawberry की भी allergy होती है, citrus fruits की allergy होती है, उसी तरह से देखे तो बहुत सारा allergens होती है, जैसे कि कुछ लोग peanut के contact में आने से भी उनको allergy हो जाती है, फिर जो pollen वगेरा होती है, उसके contact में आने से भी कुछ लोगों को allergic reactions देखने हो मिलती है, mold वगेरा है, कुछ लोगों को एक के कारण, mustard के कारण, feast है, फिर soya है, nuts वगेरा है, सिसम के जो seed है, milk, sulfur dioxide है, जैसे बहुत सारा भी allergy नहीं होती, because, वो harmless substance है उसके लिए, but, अगर person B को, sulfur dioxide के कलन, allergy हो जादे, तो मैं ऐसे कहेंगे, कि ये person को, sulfur dioxide के allergy, तो उसको ये ध्यान रखना होगा, कि वो आगे जाके ध्यान रखे, कि वो sulfur dioxide के contact में नाए, उसी तरह से आपको dust की allergy है, तो आप ऐसे precautions रख सबकते हैं, कि जैसे आप ज्यादा से ज्यादा, कम dust के contact में आए, तो allergy के हम causes देखे, reasons वगेरा देखे, तो जब भी आपको ये ऐसे allergic substances के contact में आते हैं, तो ही आपको allergy होती है, जैसे कि, skin से contact होता है, कि किसी poisonous plant के contact में आप आ जाते हैं, कुछ लोगों को latex rubber की बी allergy होतीा, तो उसके करण पर problem होता है, animal के johhhh dander होते हैं, उनके करण परी आपको allergy हो सकती है, कुछ लोगों को duel इसकी पर allergy होता है कि कि किसी को समझा कि gold की allergy हो जाती है, किसी को silver की अलर्जी हो जाती है, प्लिटीनम के भी अलर्जी होते हैं, तो अगर वो ऐसे जोलरिस पहनते हैं, तो कुछ समय बाद उनके बॉड़ी के उपर, अलर्जी रियक्सन्स डेवलप होना सुरू हो जाती है फिर, इंजेसंस मतलब कि आपकी बॉड़ी के अंदर समझे कि मिल्क आप लेते हैं, तो भी कुछ लोगों को अलर्जी हो जाती है, मेडिकेशन्स के कारण भी हो जाता है, कि कुछ दवायों की कुछ लोगों को अलर्जी होती है मतलब कि 5 लोग आप समझे कि वो medication use करें और उनको कुछ नहीं होता तो अगर 6 परसन उसको use करें तो उसको वो medication से allergy हो जाएगी तो उसका मतलब यह है कि वो person को वो medication की allergy है तो वो ध्यान यह रखेगा कि आगे जाके जब दूसरे दाइम वो medication use करनी है तो वो completely उसको avoid करेंगा फिर कुछ लोग जब nuts वगेरा के contact में आते हैं या फिर selfish के contact में आते हैं तो भी उनको allergy हो जाती है injection के थुरू कुछ लोग medication ले तो भी हो जाता है या फिर जो मदुमक्खी के जो bite से के मदुमक्खी आपको काट लेती है तो भी कुछ लोगों को allergic reactions डेवलप हो जाते हैं फिर inhalation मतलब कि आपके breathing के थुरू ये allergens आपके body के अंदर जाते हैं कि जैसे कि pollen वगेरा है dust वगेरा है mold वगेरा है या फिर animal के denders भी आप आपके respirator रेक के थुरू आपके body के अंदर lacrimation मतलब कि आखों से पानी आना सुरू हो जाता है sneezing एक primary मतलब कि तुरंती आपको छीक आ जाती है sneezing हो जाती है runny nose मतलब कि नाक में से पानी आता है आखे लाल हो जाती है और पूरी body के उपर खिजली होना सुरू हो जाती है तो ये एक symptom primary develop होते है allergy के करण और अभी जो मैंने समझाया कि eczema है, itchy mouth, swelling आपके जीब के उपर, आपके face के उपर, आपके lips के उपर या फिर nausea vomiting, diarrhea, dizziness या फिर abdominal pain या फिर breathing करने में difficulty ये सब symptom develop होते तो prevent कैसे किया जाए ये एक option बनता है कि prevention is better than cure जो हम कहते है कि तो उसके तोर पर पर आपको जिसकी भी चीज़ की allergy है तो उससे आप दूर है कि आपको समझो कि dairy products की allergy है तो उनसे आप हमेशा दूर रहे second आपको sugar की allergy होगा तो आप sugar free use करे एक की allergy है तो आप एक free product यूज़ करे अगर आपको selfish की allergy है तो selfish free product यूज़ करे Nuts की Allergy तो Nut Free Lactose की Allergy है तो Lactose Free Product यूज़ करें, Weight की Allergy है तो Weight Free Product, Gluten की Allergy तो Gluten Free मलब की Allergen से आवाइड करें फिर जो भी Medications आपको Prescribe की जाती है उसी के According to Proper Diagnosis या फिर Patient Counseling के बाद ही यूज़ करें, अगर आपको Past में कोई Allergy थी, तो जरूर आपको Patient Counseling के दोरान बताना चाहिए कि आपको ये Substance की Allergy है ये Medication की Allergy तो आपके Prescriber आपको वो Medication Prescribe ना करें, फिर साथ में आपको ये दियान रखना है कि जो कुछ ऐसे Antidots होते हैं, जैसे कि Epinephrine है, कि Epinephrine के जो Auto Injections आते हैं, वो भी आप साथ में रख सकते हैं, कि आपको ऐसा होते हैं, कि अचानक से ऐसी Allergy Reactions हो जाते हैं, कि जो जान लेवा हो सकते हैं कि जिसके करन, एना फाइल एक्सिस हो जाता है, तो एक Epinephrine जो Medication है, वो आप या साथ रख सकते हैं, Auto Injectors इस तरह से पहने हैं, कि आप मतलब कि ऐसे Allergy के Contact में कम आएं, और Mask वगेरा पहन सकते हैं, Glows इस तरह से पहने हैं, आपकी जिससे आप Allergy से जो वो बच सकते हैं, तो आगे आप बाद हाते हैं, कि Allergy के लिए कौन से Medications यूज़ की जाते हैं, तो ऐसे Medications की जो आपकी Allergy को कम करें, कि जैसे उसके जो Symptom से कुछ, क्या आपको Runny Nose जैसे Symptom डेवलप होते हैं, या फिर Nuzzle Congestion हो जाते हैं, तो उसके लिए Medication आप ले सकते हैं, जैसे कि Anti-Histamine यूज़ की जाते हैं, De-Congestant है, Combination Drug या फिर Corticosteroids वगेरा यूज़ किया जाते हैं, तो पॉपिलर हम Medication देखें, तो Avil जो है, वो सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला Medication है, Allergy के अंदर की जिसके अंदर, Phenaramine Melate करके Medication होता है, कि जो 25 Milligram के Strength में खासकर, Available होता है, तो जिससे हमने आगे देखा, कि Histamine की Effect को जिस तरह से हम बंद करते हैं, ब्लॉक करते हैं, तो Allergic Reactions कम हो जाती है, फिर दूसरा है Saturicin, तो Saturicin के जो Tablet होते हैं, वो भी Prescribe की जाते हैं, और Disloratidine, जो Medication है, वो भी उसकी जाती है, Phaxofenadine है, Levosaturicin है, Loratidine है, तो यह सभी Medication popular है, कि जो Allergy में यूज़ की जाती है, फिर Evil के हम बात करें, तो Evil का Injection भी होता है, Phenarmine Millet का, उसके Syrups वगरा के form में भी यह Medication Available है, और उसके Tablet Doces form भी Available है, तो जब भी यह Medication आप लेते हैं, तो Allergic Reaction के, जितने भी अलग-अलग Symptoms होते हैं, वो तुरंद वो ठीक करते हैं, जैसे कि, Skin के उपर आपको Resis हो रहा है, Eaching हो रहा है, मलब कि खुचली हो रही है, Skin के उपर, Runny Nose मलब कि नाग से पानी आ रहा है, काफी High Fever है, तो यह सभी Condition को Treat करता है, साथ हो साथ, जो Nausea Vomiting जैसे आपको होता है, कि उल्टी होती है, जी गबराता है, तो वो Condition को भी Evil Medication जो वो ठीक करती है, Anti-Histamine भी यूज करते हैं, De-Congestant, Combination Drug, Quartigo-Steroids, तो Anti-Histamine के हम दूसरे Example हम देखें, तो Bromphinariamine भी यूज किया जाता है, Clorafinariamine Medication है, कि जिसको Clorafinariamine Malate B, भी का जाता है, कि जो सिर्फ 4 mg के Strength में यूज की जाती है, क्लेमे स्टिन करके Medication आती है, Diphenhydramine है, Faxofinadine है, और Loratadine, तो यह सभी Anti-Histamine है, कि जो Histamine के Effect को Block करके, आपके Allergic Reactions को कम करते हैं, फिर जो Leucotrine Modifiers होते हैं, कि यह Medication Combination में यूज होती है, Anti-Histamine के साथ, कि Montelucast Sodium है, Zarphilucast है, Zelluton वगेरा है, तो यह Medication Single भी यूज की जाती है, साथ उसाथ कई बार Anti-Histamine के साथ इनको Combination में भी यूज की जाती है, फिर कुछ Topical Creams के बारे में हम देखी कि अगर आपको Skin Allergy हो जाती है, अगर आप ऐसे Polans के या फिर किसी Dust, या फिर आपके Allergences के Contact में आते हैं, और Skin के उपर ऐसी Skin Allergy हो जाती है, तो आप कौनसे Cream वगेरा यूज करोगे, तो Dermicam, उसी करके Medication आती कि जो Alchem उसके Manufacture कि जिसके अंदर Ofloxacin रहता है, Ornidazol रहता है, Turbinafin रहती है, और Clobate Asol रहता है, तो ये Cream भी आपके लिए काफी Effective सा भी तो थी कि जो Antifungal and Antimicrobial काम करता है, फिर Dermicam OC Plus भी है कि जिसके अंदर Neomycin, Sulfate, Miconazol, Nitrate है and Clobate Asol है, उसके लावा हम देखे तो Batnovate भी यूज़ की जाते कि Batnovate और Neomycin का Combination कि Batnovate N है और दूसरा Batnovate C करके भी Medication आती है, तो ये भी आप as a Topically आपके Body के उपर Apply कर सकते हैं, अगर ये यूज़ ना करना तो एक और Option बनता है, वो है Topical Losons की जो आप Skin Allergy के लिए यूज़ कर सकते हैं, कि जिसमें सबसे जो Popular कोई Loson हम देखे, Skin Allergy के लिए तो वो है Caledril, कि अभी जो हमने Detail एक Video बनाया था Caledril के उपर, तो जिसमें मैंने आपको Detail में समझाए कि जो आप Skin Allergy होती है, और जितने भी अलगलब टाइब के Skin Allergies होती है, Allergens के कारण तो उसमें आप ये Caledril Loson आपके Affected Area पे लगा सकते हैं फिर जो Calamine का जो Loson है था कि जिसके अंदर Calamine रहता है, Liquid Paraffin रहता है, Zinc Oxide, Glycerin, Aloe Vera Gel, Lotion तो ये Calamine Lotion भी काफी useful साभीत होता है आपके लिए तो अगर आप Caledril यूज़ ना करें तो उसके Option में Calamine भी यूज़ कर सकते हैं, तिसरा है Lacto Calamine भी इसके Alternative एकस Option बनता है आपके लिए Allergy को काम करने के लिए और चौथा Option रहता है, कि अगर बच्चों को ऐसे Allergy हो जाते हैं, तो इसके लिए Himalya का Soothing Calamine Lotion अवेलेबल होता है, कि जो specially बच्चों के लिए बनाए होता है तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, अगर बच्चों को इस टाइब की Allergy हो जाते हैं, तो ऐसे ही सिखे बच्चों के दवायों के बेजिक उसके बार में डोस, साइड एफेक्ट, वर्निंग और कोंटर इंडिकेशन एक साल तक अफ़ाडिबल प्राइज में फार्मरोक्स के अवपर डाउनलोड कर रहे हैं, फार्मरोक्स, वाट्सेप कर सकते हैं 9016312020 पे तो study material, test series and video lecture के लिए 9016312020 पे contact करें या फिर डाउनलोड करें या फार्मरोक्स, लिंक हमने description box में दे दी है, good luck and all the best